तो अभी कुछ दिनों पहले मैंने फेमिनिज्म की फर्स्ट वेव पर एक बहुत ही कमाल की वीडियो बनाई थी। उसमें काफी सारे बच्चों ने कमेंट में लिखा कि आपको फेमिनिज्म की सेकंड वेव पर वीडियो बनानी चाहिए। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप फर्स्ट वेव को देख लीजिए, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हम पढ़ेंगे फेमिनिज्म की सेकंड वेव क्या थी। आपको ढंग से समझ में आ जाएगा, एक ओवरव्यू मिल जाएगा इस वीडियो में कि ये सेकंड वेव क्या थी और इसके अंदर कौन-कौन सी ब्रांचेस है। चलिए शुरू करते हैं, मैं मिलता हूं आपसे इस वीडियो के एंड में।
देखो दोस्तों, यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी पड़ेगी सेकंड वेव ऑफ फेमिनिज्म को समझने के लिए। ये वेव भी वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर ही शुरू हुई थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था फर्स्ट वेव के बारे में, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी कि फर्स्ट वेव कहाँ शुरू हुई थी वेस्टर्न वर्ल्ड में, तो ये वेव भी वेस्टर्न वर्ल्ड में ही शुरू हुई थी। और ख़ास करके वाइट वुमेन की बात करते थे ये लोग, मतलब अभी तक ब्लैक और ब्राउन वुमेन की बात नहीं की जा रही है, वाइट वुमेन की बात की जा रही है। अब ये समझते हैं कि इस वेव की ज़रूरत क्यों पड़ी, जबकि फर्स्ट वेव पहले आ चुकी थी। तो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि सेकंड वेव की ज़रूरत क्यों पड़ी। इसके लिए हमें फर्स्ट वेव को समझना पड़ेगा। देखो फर्स्ट वेव क्यों शुरू हुई थी, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, वोटिंग राइट्स के लिए, प्रॉपर्टी राइट्स के लिए। मतलब वो वेव जो थी वो पॉलिटिकल राइट्स के लिए शुरू हुई एक लहर थी, लेकिन ये वेव थोड़ा ब्रॉड हो जाती है, मतलब वाइड रेंज ऑफ इश्यूज को हाईलाइट किया जाता है इसके अंदर। इसमें social life, family life, work place, ऐसी जगहों पर भी तो औरत के साथ भेदभाव किया जाता है, इन चीज़ पर भी तो ध्यान देना चाहिए, ये चीज़ें भी तो बंद होनी चाहिए, इस पर फोकस किया गया। डिफरेंस समझ में आया फर्स्ट और सेकंड वेव के बीच में? फर्स्ट वेव कहती थी कि वोटिंग राइट्स दे दो, प्रॉपर्टी राइट्स दे दो, मतलब पॉलिटिकल राइट्स दे दो। लेकिन ये थोड़ा वाइड रेंज ऑफ इश्यूज को हाईलाइट करती थी सोशल लाइफ के अंदर, फैमिली लाइफ के अंदर, वर्क प्लेस के अंदर, काफ़ी सारी जगहों पर औरत के साथ में भेदभाव किया जाता है, तो वो भेदभाव बंद होना चाहिए। ये कैसे होगा? दूसरी चीज़ इसने क्या फोकस की कि औरतों के साथ घर में जो डोमेस्टिक वायलेंस होता है, मैरिटल रेप होता है, यानी कि शादी के बाद में किया जाने वाला रेप, और ये जो कस्टडी लॉज बना रखे हैं, डिवोर्स के लिए लॉज बनाए गए हैं, इन सारे सिस्टम्स में चेंज होना चाहिए। अबॉर्शन और प्रेगनेंसी के लिए भी कानून होना चाहिए। अब दोस्तों मैं थोड़ा कारणों को थोड़ा और डीपली जाकर डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ कि आखिर कारण क्या था इस वेव की शुरू होने का। देखो यूएस में एक टाइम आया था, वैसे तो हर देश में आता है, लेकिन मैं खास करके यहाँ पर बात कर रहा हूँ यूएस में, क्योंकि यूएस आपको पढ़ना पड़ेगा सबसे पहले सेकेंड वेव के लिए। यूएस में एक टाइम आया था जब अचानक से बच्चे बहुत ज़्यादा पैदा होने लग गए, यानी फर्टिलिटी रेट बढ़ गई। एक औरत तीन-तीन बच्चों से ज़्यादा बच्चों को संभालने लगी, तो औरतों की डोमेस्टिक ड्यूटीज़ बढ़ गई कि उन्हें ही संभाल संभाल के उनकी लाइफ कट रही थी, दूसरा वो काम कर ही नहीं सकती थी, और सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक चीज़ों से वो अपने आप ही कटती जा रही थी। तो ये एक बड़ा कारण मान सकते हो आप यूएस में सेकंड वेव के शुरू होने का, कि औरतों को बस बच्चे प-, पालने के लिए रखा गया था डोमेस्टिक लाइफ के अंदर, वो बाकी चीज़ों में टाइम ही नहीं दे पा रही थी।
एक रीज़न और बताता हूँ बहुत बड़ा। एक्चुअली एक बड़ी फेमस फ्रेंच राइटर थी उस टाइम पर, सिमन डी बोवा। इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब लिखी इस टाइम पर, द सेकंड सेक्स. कहते हैं कि ये उस टाइम का बड़ा खतरनाक वर्क था। इस बुक में वो बोलती हैं कि कैसे औरतों को इस पैट्रियार्की में सेकंड सेक्स की तरह देखा जाता है। फर्स्ट सेक्स कौन रहा? आदमी, और सेकंड सेक्स औरतें। तो बाद में इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके 1953 में अमेरिका में जब पब्लिश करवाया गया तो ये सेकंड वेव का रीज़न बनी ये बुक। नहीं नहीं, ये बुक नहीं, ये बुक जब ट्रांसलेट होके अमेरिका में आई तो इस बुक ने काफ़ी सारे राइटर्स को प्रभावित किया। एक बेटी फ्राइडन नाम की अमेरिकन फेमिनिस्ट राइटर थी दोस्तों, उन्होंने एक बुक पब्लिश करवाई थी द feminine mystique. इस बुक का नाम नोट कर लो क्योंकि माना जाता है कि ये बुक एक चिंगारी थी सेकंड वेव को भड़काने के लिए। और इनको बुक लिखने की इंस्पिरेशन कहाँ से मिली थी? उस French book, French work the second sex से, जो इंग्लिश में ट्रांसलेट करके अमेरिका में पब्लिश हुआ था। देखो ये कारण हो गए, ये बुक्स का पब्लिश होना कारण हो गया इस वेव को भड़काने में। ये दोस्तों आपको अगर आप सेकंड वेव को पढ़ रहे हो ना तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि ये पॉलिटिकल मूवमेंट थे, ये फेमिनिज्म वगैरह ये पॉलिटिकल मूवमेंट थे। लिटरेचर के अंदर आए हुए कोई बहुत बड़े मूवमेंट नहीं थे, पहले पॉलिटिकल मूवमेंट थे ये। तो ऐसी बुक्स का पब्लिश होना एक बहुत बड़ा कारण बना सेकंड वेव को भड़काने में। फिर मार्केट में 1960 में एक नए टाइप की दवाई को मंजूरी मिल गई, जिससे औरतें चाहें तो अपनी प्रेगनेंसी को रोक सकती थी। पहले मंजूरी नहीं मिली थी और 1960 में जाकर जब इस दवाई को मंजूरी मिल गई तो ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह हुआ कि औरतें जब चाहें तब अपनी प्रेगनेंसी को रोक सकती थी और काम कर सकती थी। अब लिटरेचर के स्टूडेंट जब सेकंड वेव को पढ़ रहे हैं तो उनके लिए इंपॉर्टेंट है इस बुक को ध्यान में रखना। ये बुक जो बेटी फ्राइडन ने पब्लिश करवाई थी फेमिनिन मिस्टिक, ये एक चिंगारी की तरह थी और इस बुक को डब्ल्यू डब्ल्यू नॉर्टन नाम की अमेरिकन पब्लिशिंग कंपनी ने छापा था। कभी-कभी आपसे पब्लिशिंग कंपनी का नाम भी पूछ लिया जाता है, तभी मैं आपको ये नाम बता रहा हूँ। ये बुक आते ही बेस्ट सेलर बन गई, लेकिन ये बुक ऐसा नहीं था कि रातों रात इन्होंने लिख दी। इस बुक को लिखने से पहले उन्होंने एक सर्वे किया था, बड़े इंटरव्यूज लिए थे। पहले इनका इरादा था कि एक छोटा मोटा आर्टिकल लिखकर पब्लिश करवा दूंगी, लेकिन बनते बनते ये एक बुक बन गई और नो डाउट इनको इंस्पिरेशन मिली थी सेकंड सेक्स से, जो मैंने आपको बताया। और सेकंड सेक्स की जो राइटर थी उन्होंने बड़ी अच्छी लाइंस बोली है दोस्तों, उन लाइंस को आप नोट कर लो। One is not born but rather becomes a woman, कि औरतें पैदा नहीं होती बल्कि बनाई जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस है, अगर आप अपने पेपर में लिख कर आओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड वेव फेमिनिज्म को आप समझ रहे हो तो दो टाइप की ब्रांचेस को समझना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक होते हैं लिबरल फेमिनिस्ट और दूसरे होते हैं रेडिकल फेमिनिस्ट। लिबरल फेमिनिस्ट के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले बताता हूं रेडिकल फेमिनिस्ट।
ये थोड़े कट्टर टाइप के होते हैं, मतलब relating to the root. Radical का मतलब होता है रिलेटिंग टू द रूट, मतलब रूट यानी जड़ का पता लगाया जाए कि सारी जड़ क्या है। सारी जड़ है पैट्रियार्की। ये जेंडर इनइक्वालिटी मार्केट में जो फैली हुई है, इसका कारण है पैट्रियार्की, आदमी और आदमी के बनाए हुए रूल्स। तो पहले इनको सुधारो, ग्लोबल चेंज कर दो, सारी चीज़ों को रिस्टोर कर दो, तभी जाके आपको लिबरेशन मिलेगी। जड़ को सुधारो तभी जाके पेड़ हरा भरा होगा। ये मानते हैं कि औरतें आदमियों के लिए किसी ऑब्जेक्ट की तरह है जिसको किसी भी तरह से मार पीट कर कैसे भी कंट्रोल किया जाता है। तो औरतों को नीड है एक ग्रुप की, यानी औरतों को ग्रुप की तरह देखा जाना चाहिए, सिस्टरहुड की पॉलिसी में भरोसा करना चाहिए। रेडिकल्स ऐसा मानते हैं। समझ में आ रहा है आई थिंक. रेडिकल्स का मतलब कट्टर, जो कट्टर बातें कर रहे हैं। और इनमें से कुछ तो ऐसे भी होते थे जो ट्रांस एक्सक्लूशनरी रेडिकल फेमिनिस्ट कहलाते हैं, क्योंकि ये ट्रांसजेंडर वुमेन को रियल वुमेन की तरह नहीं देखते। अब मैं बात करता हूं थोड़े लिबरल वालों की। लिबरल वाले थोड़ा पॉलिटिकल और लीगल रिफॉर्म्स की बात करते हैं कि औरतों को सेम राइट्स दो, एक बार उनको राइट्स मिल गए तो वो अपने राइट्स खुद समझ जाएंगी और इसका यूज़ कर लेंगी। लेकिन उनको यही नहीं पता कि उनके राइट्स हैं क्या, तो इनका यूज़ करना कौन सिखाएगा उनको। तो ये मानते हैं कि इसका सॉल्यूशन ये है कि उनको एजुकेट करो, बराबर पे करो, तो ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। मतलब एक बार उनको आदमियों के बराबर पैसा कमाने के अवसर मिल गए, उनको एजुकेशन मिल गई, तो वो अपने प्रॉब्लम्स को खुद ही समझ जाएगी। इस चीज़ का सॉल्यूशन ये मानते हैं। लेकिन रेडिकल्स क्या मानते हैं कि पूरी सोसाइटी को रीस्ट्रक्चर करो, रीस्टोर करो, तब जाकर ये चीज़ें सुधरेगी, ऐसी चीज़ें सुधरेगी नहीं। जैसे रेडिकल फेमिनिज्म सिस्टरहुड और ग्रुप पे भरोसा करता है ना दोस्तों, वैसे ही ये लोग लिबरेशन वाले इंडिविजुअल वुमेन पर फोकस करते हैं, एक अकेली औरत पर, कि इंडिविजुअल वुमेन फ्री होनी चाहिए।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। इसमें जो ब्रांचेस है उनके बारे में समझ में आया होगा, रेडिकल फेमिनिज्म और लिबरल फेमिनिज्म में फर्क समझ में आया होगा। मैं और भी इस पर वीडियोस बनाऊंगा, डीप में जाऊंगा, डिटेल से बताऊंगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।